शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें मुझे माफ कर दीजिए प्लीज कल शाम को जो कुछ भी हुआ उसके लिए में बहुत शर्मिंदा हूं प्रियाज दरसल वो आप मुझे इस अब क्यों बता रहें मैं आपसे बात नहीं करना चाहती हूं ओके दरसल वो महावली कुछ ऐसा था और बस मैं बहग गया और वो दाल चावल मंचूरियन सब आपके ड्रेस पर इसलिए आपके लिए ड्रेस लाएं मुझे आपके इस ड्रेस की कोई जरूरत नहीं आप मुझे परिशान करना छोड़ दिजी प्लीज देखिए अगर आपकी ड्रेस ले लेंगी तो मैं आपको कभी परिशान नी करूंगा प्रॉमिस तो आज शाम को साथ बजे मेरे कमरे में या आपके कमरे में जी आज शाम को साथ बजे मेरे कमरे में या आपके कमरे में आज शाम को साथ बजे मेरे कमरे में तो समझ लीजे बंदा हाजर हो गया ऐसे मधन रोड़़को जो जो कि अधिर का समुए बार से खुए खुल हुस्न कचान्द धवानी कु कमल कहते हैं देख कर हम तुझ्झे एक शोख घजल कहते हैं वह संगे मर्मर सा तराशा हुआ शफाफ बदन देखने वाले तुझे ताज महल कहते हैं शेर तो आपने बहुत खूब पड़ा अदाब लगता है काफी लड़कियों को सुना चुके हैं आप और इसे आपको काफी सफलता भी मिली होगी नहीं अरे क्या बात कर रही हैं आप अभी इसी वक्त आपको देखर य देजी से चल रहा है और वक्त उससे भी ज्यादा देजी से गुजर रहा है हमें एक पल भी गवानाने चाहिए प्रिया एक दूसरे में खोजा दे है अ बड़े भाईया पिता जी नहीं ताओ जी बिलकुल नहीं मेरे होने वाले पती जी जिन्दा जिन्दा भी और अगर उन्होंने आपको इस हालत में देख लिया न तो आपके सिहत के लिए काफी हानिकारक हो सकता है आचा कि माफ कीजिएगा जोड़ी कुछ जमी नहीं फिर यह मेरी अपनी राय अपनी राय अपने पास ही रखें क्योंकि सब लोगों का कहना है हमारी जोड़ी खूब जम्ती है आईव बासा मज़ में बात तो करीब करीब समझ में आ गई है लेकिन एक बात बताईए आपने कभी कोई बैमानी की थे मि perceived यह तेन चार दिनों वाली थे तीन चार घंटों वाली नहीं ना कभी कोई गलती की है और ना ही करने का इरादा है अच्छा टिपिकल इंडियन वोमन जी क्या कहा आपने नहीं मैं तो यह कहने जा रहा था कि आप जैसी आदर्श भारतिया नारी से मिलकर बड़ी खुशी हुई शुब रातरी जय हिंद अरे मुझे मेरी मा की आदा गई और मैं उनके तस्वीर के सामने बैठकर रोना चाहता हूं माय या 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 आपने आम मेरे का सू साड चली मैं आपको दरवाजे तक छोड़ देती हूं नहीं नहीं मैं चला जाओंगा अरे ऐसे ही कैसे हर मेजबान का फर्ज हो देव यूटन मार यहा दाल नहीं कलने वाली चूट लगी आपकी छोटी सी इगो को ठेस पहुची मिस्टर देव करन सिंग कि अरे नहीं नहीं बलके मज़ा आया पहली बार अपनी टक्कर का मिलाए कोई एक बात काऊं कम से कम हम दोस्तों बन सकते हैं नहीं मेरे मतलब है नो हैंकी पैंकी नो लफडा शिर्फ हंड़िट पसेंट शुद्ध दोस्ति शुद्ध दोस्ति हसीनों की कसम मन्जूर मन्जूर तोस्त बहुत जोर से बूट लगी है खाना खिलाओगे वाई नॉट माई प्लेजर इंट्रेस्टिंग बेरी इंट्रेस्टिंग तिव जिस तरह से तुम औरतों के बारे में बात करते हो तुम्हारे दिल में उनके लिए कोई खास इज़त नहीं होगी घलत बिलकुल घलत यकीन मानो मैं औरतों की बहुत इज़त करता हूँ मैं तो उन्हें यहां यहां उपर रखता हूँ मतलब हवा में लटका कर नहीं नहीं उपर सिंहासन पर हुआ है लेकिन क्या है कि जैसे-जैसे मैं उन्हें नें करीब से जानने लगता हूँ सिंहासन धीरे धीरे नीच आने लगता है हां फिर डोलने लगता है डग्मगाने लगता है और गिर की चक्राइवचाश कोर रूजाता है बिलकुल साही कि तुम्हेंने लगते तुमारी ऐसी हरकोते से किसी का दिल तूट सकता है कि हाँ कई दिल तूटे भी है अब क्या किया जाए कि तुमने मचे दोस का है न देव तो दोस्ते की ना ते एक बात कहूं तुम लोगों का विश्वास चीतते हो और उसे तोड़ देते हो विश्वास चीतना आसान है उसे तोड़ना उससे भी आसान है मगर मुश्केल है उस विश्वास को निभाना और सच्चा इंसन वो है जो उस विश्वास को तोड़े नहीं बल्कि निभाए तो मेरे लगता हुँ एक स्यूज मेरे बात का जवाब नहीं दिया देव मेरे बारे में बहुत बहुत चीद होगी कोछ अपने बारे में बताओ मेरे बारे में कल बात करेंगे अरे कल क्यों अभी तो पूरी शाम पड़ी है कल का पूरा दिन भी पड़ा है गुद नाइट अच्छी तुमने परेशान करना जो बन कर दिया जी क्या कुछ कहा तुमने नहीं तो लेकिन आप कुछ कहने वाली थी अपने बारे में वैसे तुम्हारे तरह दिलजस्प नहीं है मेरी कहनी क्या मैं दो साल की थी जब ममी डाड़ी एक कार आक्सीर में गुजर गए मैं पुना के एक अनाथाश्र में पली और बड़ी होके वही कि बच्चे को निर्तसंगीत सिखाने लगी एक दिन हमारे यहां एक चारिटीव प्रोग्राम में वह चीफ गेस बन किया हैं वह कौन वह फोटो वाले बाइसाब हां हमारा प्रोग्राम देखने के बाद उन्हूने प्रस्ताव रखा क्या पहली मुलाक आदम है पॉममे में संगीत अकाडमी कोले का प्रस्ताव आच्छ और वो मैंने कबूल किया पिर कुछ दिन आपद उन्होंने शादी का प्रस्ताव रखा मैंने वो भी कुबूल किया बस देव मेरे सुने की तुम्हारे सामने एक खुली किताब है अरे लेकिन ये तो सिर्फ एक ही पन्ना है हाँ देव मेरे किताब में सिर्फ यही पन्ना है क्वारे श्र्फ यही पिताब माष्य दिवारे श्रीप इसे रोकना थेंक्यों आप्ण्यों इसे रोकना हैं प्लाक व्यूटी तुम्हारा कैमरा बढ़ अच्छा है अरे इंपोर्टेड मेरें सिंगापूर पांसषों डॉलर का है, बोट अच्छी पुट कीट है आई धेखाद्धा देखा है वाउ अच्छा इख वॉण देखाद्य जेखा अच्छा रोल तो इस मिज़ी निगल जाता है और इसमें तो कुछ मुझ्ञ नहीं तुमने दूमने मेरा रॉल फिक धिया आप कांब ना दून इम शव्याव के 게ड़ बटना चोड़ूं का ने में तुम को रीजा रीकित विपनि कन वी तुम्हारे साधो देखी जינו कांजने मैंने अरे प्रिया लेकर हम तो सुर्फ दोस्त हैं मिस्टर देव शराब खाने में तुम दूद का ग्लास लेकर बैठो ना तो दुनिया सोचे कि तुम शराब पी रहे हो इसलिए मैं जाते हूं मेरे रास्ते और तुम जाओ तुम्हारे रास्ते लेकिन प्रिया देव आपको देखकर अभी शेर सुजा है मैडम हुष्ण को चांद जवानी को कमल कहते हैं देखकर हम तुझे एक शो घजल कहते हैं उफ यह संगे मरमर सा तराशा हुआ शफाफ बदन देखने वाले तुझे ताज महल कहते हैं वाइदेव करन सिंग कहते हैं आई नो दाट वैस आई प्राइदेव आई प्यूट पूल अवर यू कामिनी तुम्हें देखकर अलगता है कि तुम्हारे बाद बहुआन ने खुबसूरत लड़कियां बनाना ही बंद कर दिया हैं थांक यू मैंगाद अवाइट मिस्ट यू अरे अब तो दूर से ही दर्शन करने पड़ रही है अर अब तो वो मुवा उस कामीनी कामनी नाम के मैना के साथ कहुकुहु कर रहा है केसा सपनों का गोसला सजा के रखा था मेरे पूपट ने था पूपट की मा जिसमें मैं तुम्हारी बहु और हमारे तीन चार छोटे छोटे पूपट खुशी-खुशी रहते लेकिन यह जनम जली इस पूपट को छोड़के उस कववे के साथ चली गई और वो कववा इसे च अब लोगों को यह की नहीं होता ना मैं अभी सावित कर देती हूं हां करो करो ना देव देव एक मिन नीचे आओ प्लीज अभी नहीं सुनेगा नहीं सुनेगा अब वो शाणा को वा तेरी गुट्रगू नहीं सुनेगा अब तो दरिया में डूब कर जान देने के अलावा और कोई चारा नहीं है बेचारी के पास अरे जान देन के दुश्मन मैं अपना हूंगा इसे हां बहु यह सवारूपया ले और मेरे पूपट का आथ पकड़े अरे पकड़े पकड़े ने तो यह भी आख से चला जाएगा अजया जाएगा